समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेत आजम खान की मुश्किल ने कम होने का नाम नहीं ले रही हैं गुरुवार को इंकम टेक्स ने आजम खान और उनके करीबियों पर रेड मारी रामपूर में आजम की कोठी पर छापा पड़ा इसके लावा मेरट, गाजिअबाद, सहरनपूर, सीतापूर, लगनों में भी रेड मारी गए आजम खान के घर आयकर विभाग की चापे मारी दूसरे दिन भी जारी है आयकर अधिकारी उने रात भर आजम खान के घर चानबीन की देर रात में कई अधिकारी घर से निकले तो उनके स्थान पर दूसरे अधिकारी पहुँचे और उन्होंने तलाशी अभियान चारी रखा गुरुवार सुभा भी आयकर अधिकारी आजम खान के घर में तलाशी लिते रहे इस वक्त हम मौझूद हैं समाजवाजी पार्टी के राश्ट्री महासाचिव आजम खान के आवास पर आयकर विभाग की टीम ने आजम खान के आवास पर चापे मारी की है बुद्वार की सुबा च्छे बजे SPB के कमांडो के साथ आयकर विभाग की टीम आजम खान के आवास पर पहुची और चापे मारी की आज दूसरा दिन है जो कि आयकर विभाग की टीम पहुची है आप देख सकते हैं आयकर विभाग की गाड़ी है गर्मिंट आफ आंडिया की जिसमे अधीकारий आए आयकर विभाग की और आजम खान के आवाज पे पुच्छताच चल रही है हम आपको बता दें के ये आजम खान का आवास है आप देख सकते हैं यहां पर पुछताच चल रही है आजम खान और आजम खान के परिवाद से आजम खान की पत्री डाक्टर तन्जीन फात्मा अब्दुल्ला आजम खान अदीब आजम खान और साथ ही आजम खान के करीबी च सफर रिजोर्ट पर ये चाप इमारी आयकर विभाग की है दो दिन से जो कि चाप इमारी चल रही है आयकर विभाग की टीम ने अभी कुछ बताया नहीं है कि किस तरह की चाप इमारी है क्या निकला है अंदर फिलाल ये चाप इमारी चल रही है जो कि दो दिन से जारी है पयान विवाद मुकद में जेल जमानत सजा के जंचाल में फंसे दिगज समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान की चिनोतियों का सिलसिला धमने की जगह और बढ़ता चा रहा है दस बार विधायक और एक बार सांसद रहे आजम खान अपने जोरदार बयानों के लिए सुर्ख्यों में बने रहे आजम खान इन दिनों अपने सबसे बुरे दोर से गुजर रही हैं उनके उपर कई सारे आरोप हैं कुछ महीने पहले हेट स्पीच मामले में रामपुर की एक अदालत ने दो साल की सज़ा सुनाई थी इसके लावा कोर्ट ने एक हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया था फिलहाल आजम खान जमानत पर बाहर है कुछ महीने पहले योगी सरकार ने उनकी Y कटेगरी की सुरक्षा हटा ली थी इसके बाद उनकी सुरक्षा में लगे पुलिस कर्मियों को वापस बुला लिया गया इस मामले में ग्रही विभाग के वरिष्ट अधिकारी ने बताया के स्ट्रेस लेवल सिक्योरेटी कमेटी ने कहा कि आजम खान को Y कटेगरी की सुरक्षा देने का कोई और चुत्य नहीं रह गया है एक वक्त था जब समाजवादी पार्टी की सरकार के दौरान आजम खान की तूती बोलती थी लेकिन जब 2017 में समाजवादी पार्टी सत्ता से बेद खल हुई तो आजम खान के बुरे दिन भी शुरू हो गए साल 2017 के सत्ता परिवर्तन के बाद यूपी में योगी अधितनात की अगवाई वाली सरकार बनी तब से ही आजम खान की मुश्किलें काफी ज्यादा पड़ गई है राजनीती में पोरा परिवार हाशिये पर चला गया खुद के साथ साथ बेटे अब्दुल्ला आजम की भी विधाय की चली गई रामपूर में अब वो रुत्बा नहीं जो पहली था सपा नेता ने उपचुनाव और नगर निकाय चुनाव में जम कर प्रचार किया इस दौरान आजम खान न योगी सरकार और बीजेपी पर जम कर हमला बोला था और कई विवादे तो बयान भी दिये थे अपने समय के रसूखदार नेता आजम खान पर 100 से ज्यादा केस दर्च हो चुके हैं इन में साल 2020 तक दर्च 102 मुकदमे शामिल हैं जबकि दो नए मुकदमे जेल से रिहाई के बाद दर्च हुए हैं कुल मिलाकर योगी सरकार के आने के बाद शुरू हुए आजम खान की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं